सास बहु का एक ऐसा रिष्टा होता है जिससे सम्हाल पाना ज़रा मुश्किल है रियल हो या रियल सास आखिर सास होती है अब आल्या भट की सास नीतु कपूर ने कुछ ऐसा कर दिया है कि जिसे लेकर अब वो ट्रॉल हो रही है दरसर बॉलिवूड स्टार नीतु कपूर हाल ही में फिल्मेकर करन जोहर के शो कौफी विद करन के आठवी सीजन में पहुची थी यहां उनके साथ जीनत अमान भी इस चैट शो का हस्सा बनी जहां दोनों ने ही अपने बीते दिनों के बारे में बात की तो वहें इस बीच नीतु कपूर ने बेबी रहा कपूर को लेकर भी कई प्यारी बाते बताएं जो फैंस का दिल चूले गए लेकिन इस बातचीत के दौरान अदाकारा ने कुछ ऐसा कह दिया जिसे सुनकर करन जोहर के मुझे भी निकल गया कि घर में मिनी बैटल चल रहा है इस बात को सुनने के बाद इंटरनेट पर भी कई लोग एक्टरस नीतु कपूर की क्लास लगाने लगे आये जानते हैं कि भला शो के दौरान ऐसा नीतु कपूर ने क्या कह दिया दरसर इस चैट शो के दौरान अदाकारा नीतु कपूर ने बेबी राहा कपूर को लेकर कई बाते की उन्होंने बताया कि बेबी उनके घर पर ही पलबर रही है नीतु कपूर ने बताया कि वो घर के हैलपर्स को भी लगादार टोकती रहती हैं कि बेबी राहा को पहले पापा बोलने के लिए कहो जबकि आल्या बोलती है कि मम्मा बोलो तो एक दिन आल्या ने आकर कहा कि उसने मम्मा बोला जिस पर नीतु कपूर ने कहा कि उसने ममा नहीं ममम बोला जो सबसे आसान होता है बच्चों के लिए बोलना तो उस पर जादा खुश मत हो अधाकारा नीतु कपूर की ये बात अब शोशल मीडिया पर वारल हो गई है जिस पर लोग जम कर कमेंट्स करते हुए उन्हें टॉक्सिक सासुमा का ट्याग देने लगे एक यूजर ने कमेंट कर कहा उनके विचार कितने टॉक्सिक हैं तो एक यूजर ने कहा मुझे नहीं पता कि ये इतनी प्रॉब्लमाटिक क्यों हैं हर चीज को लेकर तो एक ने कहा टिपिकल टॉक्सिक सासुमा वाला वरताब बता दें के फिल्म स्टार आलिया भट और अन्बीत कपूर की बेटी राहा कपूर एक साल की हो चुकी है जिसके बाद बीते क्रिस्मस के मौके पर फिल्म स्टार कपल ने पहली दवा मीडिया को अपनी बेटी राहा से पूरी दुनिया को मलवाया था उल्म बाद पूर का बेटी दोग्ध के लिए दुनिया के लिए।